नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक मिनी एपिसोड में आपका स्वागत है। मिनी इसलिए कि वीडियो बहुत छोटा रहने वाला है। सीधे टू the point आते हैं। प्रोपेगेंडा फैलाने में पाकिस्तानी मीडिया कितनी आगे है, उसकी एक छोटी सी झलक मैं दिखाना चाहता हूं। इन मोहतरमा का नाम है शिफा यूसुफजई, पाकिस्तान की नामी गिरामी एंकर हैं। हम न्यूज पर ब्रेकफास्ट शो के प्रेजेंटर हैं। इन्होंने एक वीडियो ट्वीट किया और लिखा, क्या बात है, मजा आ गया, पाकिस्तान जिंदाबाद, अल्लाह इस मुल्क को हर मैदान में ऐसी ही कामयाबी दे। जाहिर है वीडियो में पाकिस्तान को मिली कोई बड़ी कामयाबी थी। तो वीडियो देखते ही आपको समझ आ गया होगा कि एक तरफ ऑस्ट्रेलिया का बंदा है, दूसरी तरफ पाकिस्तानी बंदा है। वैसे वीडियो में कई बार ऑस्ट्रेलिया का झंडा उल्टा भी लगा दिया गया है। तो खैर, ऑस्ट्रेलिया का बंदा पाकिस्तानी बंदे के आगे टिक नहीं पाता, दूर दूर तक पाकिस्तानी बंदे का वो मुकाबला नहीं कर पाता और बहुत बुरी तरह से हारता है। जाहिर है किसी भी देश का आदमी अगर ऐसी कामयाबी हासिल करेगा तो देश के हर नागरिक को खुशी होगी। तो शिफा यूसुफजई भी बहुत खुश हुई और फिर उन्होंने अपनी खुशी का इजहार ट्विटर पर वीडियो पोस्ट करके कर दिया। लेकिन यहां पर बेचारी पाकिस्तानी मैडम बड़ी गलती कर गई, क्योंकि उन्होंने सोचा भी नहीं था कि व्हाट्सएप पर आने वाला हर वीडियो सच्चा नहीं होता। उन्हीं के देश के एक पत्रकार तहा सिद्दीकी हैं, उन्होंने मैडम के ट्वीट को कोट करते हुए लिखा कि राष्ट्रवाद के नाम पर झूठ फैलाना जीएचक्यू यानी कि पाकिस्तानी मिलिट्री हेडक्वार्टर से संबंधित व्हाट्सएप मैसेज फॉरवर्ड करने वाली पत्रकारिता ऐसी ही होती है। दरअसल ये पूरा विवाद इसलिए शुरू हुआ क्योंकि असलियत में ये जो वीडियो इन्होंने मैडम ने ट्विटर पर पोस्ट किया वो वीडियो ब्राजील का है। उसे किसी ने पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के बीच का मुकाबला बनाकर पाकिस्तान में व्हाट्सएप पर फॉरवर्ड कर दिया। फिर क्या था, राष्ट्रवाद पाकिस्तान में हिलोरे मारने लगा, दनादन उसे हर सोशल मीडिया पर आगे बढ़ाया जाने लगा, पोस्ट किया जाने लगा। लेकिन पोल तो खुलनी ही थी, खुल गई। लेकिन मैडम एंकर को अपने किए पर बिल्कुल भी अफसोस नहीं है। पाकिस्तान के इस्लामाबाद के रहने वाले एक ट्विटर यूजर फसेह मेहता ने जब उन्हें बताया कि ये पाकिस्तान नहीं ब्राजील का वीडियो है, तो मैडम ने जवाब दिया कि मैंने इसके लिए एक और ट्वीट कर दिया है, लेकिन मुझे ये वीडियो बहुत पसंद आया। तो अपनी सफाई वाली ट्वीट में शिफा ने लिखा कि ये पाकिस्तानी टीम का वीडियो ना हो, लेकिन तब भी ये वीडियो बहुत शानदार है। बदलाव के लिए ही सही, लेकिन आप इस शानदार वीडियो को एंजॉय कीजिए। तो एक चीज आपने गौर की, मैडम ने फेक वीडियो ना तो हटाया और ना ही इसके लिए माफी मांगी। उल्टा अपनी पोल खोलने वाले पत्रकार तहा सिद्दीकी को रॉ का एजेंट करार दिया। उन्होंने जवाब में लिखा कि मैं आपकी तरह हिपोक्रेट नहीं हूं, मेरे द्वारा ट्वीट किया गया जीएचक्यू संबंधित व्हाट्सएप फॉरवर्ड वाली पत्रकारिता रॉ से संबंधित व्हाट्सएप फॉरवर्ड वाली पत्रकारिता से बेहतर है। लेकिन चूंकि मैंने नैतिकता सीखी है, इसलिए मैं केवल एक ट्वीट पर इस तरह के मूर्खतापूर्ण आरोप लगाने से बचती हूं जैसे कुछ रोते हुए बच्चे करते हैं। यानी मैडम ने अपनी गलती नहीं मानी। तो दोस्तों, ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद सिर्फ इतना है कि आप समझ सकें कि पाकिस्तान और उसकी मीडिया किस तरह प्रोपेगेंडा फैलाते हैं। आप में से कई ये भी सोच रहे होंगे कि ये तो डिफेंस से संबंधित वीडियो ही नहीं है, फिर मैंने इसे क्यों बनाया है। तो दोस्तों, डिफेंस का संबंध सिर्फ हथियार, गोला बारूद और सेना से नहीं है। इंफॉर्मेशन वॉर भी चल रही है और ये गोला बारूद वाली जंग से भी खतरनाक है। लोगों का दिमाग ऐसे ही झूठ को दिखाकर बदला जा रहा है। खासकर पाकिस्तान में जो युवा हैं, उन्हें भारत के खिलाफ प्रोपेगेंडा वीडियो दिखाया जाता है जिनका सच्चाई से कोई वास्ता नहीं होता, उन्हें दिखाकर भड़काया जाता है। तो युद्ध के इस नए तरीके को भी एक्सपोज करना बेहद जरूरी है, इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाया। जल्दी ही हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।